राजेश खन्ना साहब, काका जी के नाम से जिन्हें हम पुकारते थे अभीने की एक इंस्टिटूशन है, उनकी सहजता, उनका संबाद अदा करने का तरीका, उनका हाव भाव, उनका बोल चाल, हाथों को, आँखों को इस्तिमाल करने का तरीका अभीने में किस तरह से अपने मुकालमों में, अपने डायलोग्स में, किस तरह से डाल देते थे वो, हर चरीतर को इतनी सहजता से निभाते थे मैं आप सभी अभीनेताओं को, अभीनेत्रियों को, एक बार कहता हूँ कि उनका कोई भी एक सीन जो आपको अच्छा लगता वो उठाई है, कोई भी, और उसे अपने तरीके से करने की कोशिश कीजिए, फिर देखे काका जी ने उसको कैसे किया, आई, ला जवाब, काका ज मैं एक चोटा सा प्रयास कर रहा हूँ, सीन तो नहीं है, एक चोटा सा सॉंग, मुखडा अंतरा, आपको समर्पित है, और मैं आपको सलाम करता हूँ प्यार दिवाना होता है, मस्ता ना होता है, हर खुशी से, हर हम से वेगाना होता है शमा कहे परवाने से परे जगाचा, नदी तरा दिल जाएगा, यहां नहीं आप शमा कहे परवाने से परे जगाचा, नदी तरा दिल जाएगा, यहां नहीं आप वो नहीं सुनता उसको जल जाना होता है, हर खुशी से, हर घम से वेगाना होता है फिल्म जगत के सभी कलाकारों की ओर से, हमारे काका जी को आदर आंजली, अभिनय आंजली, स्नेह आंजली